पैरे छात्रों, जिन्दगी की बड़ी जुरूरत है हार, इस कवीता के और कुछ छंदों को मैं आपके सामने इस पस्टिकरन के जरीए सरल और आसान बना देता हूँ, ध्यान पुरुवक देखिए और सुनिए पैरे छात्रों, जिन्दगी में उज्दालों की तमना तो हर कोई करता है, लेकिन अगर हम अंधिरों की उम्मीद करें और अंधिरों के अंदर अपने सपनों को पूरा करें, तो उसका अनन्दी कोछ हो रहता है कभी हमने यह सोचा कि उजालों की तमना तो हर कोई करता है हमें अपने अंधिरों में से रास्ता बनाना है हिम्मत देने की बात कर रहा है कभी हम अगर दूसरों के आशों पोचें तो हमें कदर होती है जिंदगी की कदर होती है एक च्छंद में कभी हमसे आगे बढ़कर ये कह रहे हैं कि हारने के बाद जो होसला मिलता है वो होसले से अगर हम उसके आसों को अगर हम उस हार के आसों को अगर हम पी जाएं उसके बाद जो खुशी मिलती है उसके बाद जो जीत मिलती है उस जीत का आनन्द ही कुछ और होता है और आखरी में आखरी च्छंद में कभी हमसे कह रहे हैं आभार पर कट कर रहे हैं कि जिन्दगी में जो हार मिलती है तो बार बार हार मिलती है तो वो हार का आभार पर कट कर रहे हैं कभी कह रहे हैं कि अगर हार नहीं मिलती तो आज मेरी जिन्दगी में खुशाली नहीं आती आज मैं इतना खुश नहीं होता, मैं जिन्दगी को जीच चुका हूँ क्यों? क्योंकि हार मेरी गुरू है, मुझे सिकाया है हार ने काटों से लड़ना, परवतों से लड़ना, पहाडों से लड़ना, टकराना, ये मुझे सब हार में सिकाया, ये मेरे ग्रू है, ये ग्यान अगर जिन्दगी में अगर मैं आसान और सरल होता, तो मैं कभी जीत नहीं पाता, इसके लिए जिन्दगी की बड़ी जुरूरत है हार इस कविता में कवी ने गुरू माना है हार को और उस पे जीत निकाली है उनोंने तो च्छात्रो जिंदगी में भविश्यत काल में भूत काल में जो हम छोड़ चुके हैं अब इस बात को ध्यान रखके कि हमें भविश्यत काल बनाना है तो हमें हार को अपना गुरू बनाना है यही इस कविता का उतेश है